हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter two fractions and decimals exercise 2.7 से क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, फाइंड फर्स्ट पार्ट दिया गया 2.7 डिवाइडेड बाय 100, तो हमें इसे सोल्व करना है। तो देखिए एक बात ध्यान रखिए कि जब भी किसी डेसिमल नंबर को 10, 100 या 1000 से डिवाइड किया जाता है तो 10, 100 या 1000 में जितनी जीरोज़ होंगी पॉइंट लेफ़्ट साइड की तरफ उतने ही डिजिट्स आगे बढ़ेगा। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट पार्ट देखिए हमें दिया गया है 2.7 डिवाइडेड बाय 100, तो यहाँ पे देखिए 2.7 ये एक डेसिमल नंबर है, ठीक है, और इसे किससे डिवाइड किया जा रहा है, 100 से डिवाइड किया जा रहा है, और 100 में कितनी जीरोज़ हैं, देखिए टू जीरोज़ हैं, तो ये पॉइंट लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए 27 मैंने ऐसे ही लिखा, ठीक है, पॉइंट यहाँ था, यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर यहाँ तो सिर्फ ये एक ही डिजिट है, तो टू से पहले मैं ये एक जीरो लिख लूँगी। तो अब देखिए टू डिजिट्स बन गए, तो पॉइंट यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ गया, तो पॉइंट यहाँ आ गया, वन टू, टू डिजिट्स आगे बढ़ा तो पॉइंट यहाँ आया, और वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। तो 2.7 को 100 से डिवाइड करने पे क्या आएगा, 0.027 आएगा। ठीक है, अब सेकंड पार्ट देखिए दिया गया है 0.3 डिवाइडेड बाय 100। अब इसमें 0.3 को डिवाइड किया जा रहा है 100 से, 100 में टू जीरोज़ हैं, ठीक है, तो पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए जीरो थ्री मैंने ऐसे ही लिखा, पॉइंट यहाँ था, यहाँ से लेफ़्ट की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर ये तो सिर्फ एक ही डिजिट है, तो मैं इससे पहले एक और जीरो लिख लूँगी। तो अब देखिए वन टू, टू डिजिट्स बन गई है, तो यहाँ से पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ गया, तो यहाँ पॉइंट आ गया और यहाँ वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो आ जाएगा। तो क्या आया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री। अब थर्ड पार्ट देखिए दिया गया है zero point seven eight divided by hundred. अब इसमें ज़ीरो पॉइंट सेवन एट को हंड्रेड से डिवाइड करना, तो देखिए हंड्रेड में कितनी जीरोज़ हैं, टू जीरोज़ हैं, ठीक है, तो पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए जीरो सेवन एट ही ऐसे लिख लेंगे, ज़ीरो सेवन एट, ठीक है, तो यहाँ से पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर यहाँ तो सिर्फ वन ही डिजिट है, तो टू डिजिट्स बनाने वाले जीरो से बनाने के लिए जीरो से पहले मैंने एक जीरो लिख ली, ठीक है, तो ये देखिए अब टू डिजिट्स बन गए वन टू, ठीक है, तो पॉइंट यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा लेफ्ट की तरफ, ठीक है, और यहाँ वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो लिख लीजिए, ठीक है, तो ज़ीरो पॉइंट सेवन एट को हंड्रेड से डिवाइड करने पे क्या आएगा, zero point zero zero seven eight. अब फोर्थ पार्ट देखिए दिया गया है four hundred thirty two point six divided by hundred, ठीक है, अब इसमें भी देखिए हंड्रेड से डिवाइड किया जा रहा है डेसिमल नंबर को, और हंड्रेड में कितनी जीरोज़ हैं, टू जीरोज़ हैं, तो पॉइंट यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा, ठीक है।
तो पहले मैं ये लिख लेती हूँ four thousand three hundred twenty six, ये मैंने लिखा, पॉइंट यहाँ था तो यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा, तो वन टू, टू डिजिट्स आगे बढ़ा तो पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो four hundred thirty two point six को हंड्रेड से डिवाइड करने पे क्या आएगा, four point three two six आएगा, ठीक है। अब फिफ्थ पार्ट देखिए, twenty three point six divided by hundred, अब इसमें भी हंड्रेड से डिवाइड किया जा रहा है, हंड्रेड में टू जीरोज़ हैं, ठीक है, तो पॉइंट लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए ये मैं लिखा टू थ्री सिक्स, यहाँ था पॉइंट, यहाँ से लेफ़्ट की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा तो वन टू, टू डिजिट्स आगे बढ़ा तो पॉइंट यहाँ आ जाएगा और वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स को हंड्रेड से डिवाइड करने पे क्या आएगा, ज़ीरो पॉइंट टू थ्री सिक्स आएगा, ठीक है। अब सिक्स पार्ट देखिए दिया गया है ninety eight point five three divided by hundred. अब इसे हमें हंड्रेड से डिवाइड करना है तो देखिए हंड्रेड में टू जीरोज़ है तो पॉइंट यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए नाइन एट फाइव थ्री ये मैंने ऐसे लिखा, पॉइंट यहाँ था तो यहाँ से लेफ़्ट की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ेगा तो वन टू, यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ टू डिजिट्स आगे बढ़ा तो पॉइंट यहाँ पर आ गया और यहाँ वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ninety eight point five three को हंड्रेड से डिवाइड करने पे क्या आएगा, zero point nine eight five three. अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, फाइंड फर्स्ट पार्ट दिया गया seven point nine divided by one thousand. तो यहाँ पे देखिए सेवन पॉइंट नाइन ये एक डेसिमल नंबर है और इसे थाउजेंड से डिवाइड किया जा रहा है। तो देखिए जब भी किसी डेसिमल नंबर को टेन हंड्रेड या थाउजेंड से डिवाइड किया जाता है तो टेन हंड्रेड या थाउजेंड में जितनी जीरोज़ होंगी पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ उतने ही डिजिट्स आगे बढ़ेगा। अब यहाँ पे देखिए सेवन पॉइंट नाइन को थाउजेंड से डिवाइड किया जा रहा है, थाउजेंड में कितनी जीरोज़ हैं, वन टू थ्री जीरोज़ हैं, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए सेवेंटी नाइन मैंने ये ऐसे ही लिखा, पॉइंट यहाँ था, यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर ये तो सिर्फ वन डिजिट्स है तो थ्री डिजिट्स बनाने के लिए सेवन से पहले मैं ये टू जीरोज़ लिख लूँगी। तो अब देखिए one two three, three digits बन गए तो पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा और वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो सेवन पॉइंट नाइन को वन थाउजेंड से डिवाइड करने पे क्या आएगा, zero point zero zero seven nine. अब सेकंड पार्ट देखिए दिया गया twenty six point three divided by thousand. तो इसे देखिए थाउजेंड से डिवाइड किया जा रहा है, थाउजेंड में थ्री जीरोज़ हैं तो पॉइंट यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री, अब देखिए पॉइंट यहाँ पर था तो यहाँ से लेफ़्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर यहाँ तो सिर्फ टू ही डिजिट्स हैं, ठीक है। तो थ्री डिजिट्स बनाने के लिए टू से पहले मैं एक ज़ीरो लिख लूँगी, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ था तो यहाँ से देखिए one two three, three digits left side की तरफ आगे बढ़ेगा तो पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो आ जाएगा।
तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री को थाउजेंड से डिवाइड करने पे क्या आएगा? Zero point zero two six three. ठीक है, अब थर्ड पार्ट देखिए दिया गया thirty eight point five three divided by one thousand. ठीक है, तो देखिए सिर्फ वन थाउजेंड से डिवाइड किया जा रहा है, थाउजेंड में कितनी ज़ीरोज़ हैं? थ्री ज़ीरोज़ हैं। तो पॉइंट यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए थ्री एट फाइव थ्री मैंने ऐसे लिखा, यहाँ था पॉइंट, यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा, पर देखिए यहाँ तो सिर्फ वन टू ही डिजिट्स हैं, तो थ्री डिजिट्स बनाने के लिए थ्री से पहले मैं एक ज़ीरो लिख लूँगी। तो अब देखिए वन टू थ्री डिजिट्स बन गए, तो यहाँ से पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ गया, तो यहाँ आ गया, और वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। तो देखिए इन्हें डिवाइड करने पे क्या आएगा? Zero point zero three eight five three. ठीक है, अब फोर्थ पार्ट देखिए दिया गया है one hundred twenty eight point nine divided by one thousand. One thousand से डिवाइड किया जा रहा है और इसमें थ्री जीरोज़ हैं, तो पॉइंट लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए वन टू एट नाइन मैंने ऐसे लिखा, यहाँ है था पॉइंट, तो यहाँ से थ्री डिजिट्स लेफ्ट की तरफ बढ़ेगा, तो वन टू थ्री, तो यहाँ आ जाएगा पॉइंट। ठीक है, और वंस के प्लेस पे कुछ नहीं है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, तो क्या आएगा? Zero point one two eight nine. ठीक है, फिफ्थ पार्ट देखिए दिया गया zero point five divided by one thousand. ठीक है, वन थाउजेंड से डिवाइड किया जा रहा है, उसमें थ्री ज़ीरोज़ हैं, तो पॉइंट यहाँ से लेफ्ट साइड की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा। तो देखिए ज़ीरो फाइव मैंने ऐसे लिखा, ज़ीरो फाइव पॉइंट यहाँ है, यहाँ से लेफ्ट की तरफ थ्री डिजिट्स आगे बढ़ेगा, तो यहाँ तो देखिए लेफ्ट की तरफ सिर्फ वन ही डिजिट है, तो थ्री डिजिट्स बनाने के लिए क्या करूँगी मैं, ज़ीरो से पहले टू ज़ीरोज़ और लिख लूँगी। तो अब देखिए one two three, three digits बन गए, तो पॉइंट यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा लेफ्ट की तरफ। ठीक है, और यहाँ कुछ नहीं है वंस के प्लेस पे तो ज़ीरो आ जाएगा। तो इन्हें डिवाइड करने पे क्या आएगा? Zero point zero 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 five. तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.